ये कहानी है जेनिफर की, जहां पर ये लिफ्ट में एक अनजान आदमी के साथ फंस जाती है और उन्हें बाहर निकालने के लिए वहां पर कोई भी नहीं होता। फिर धीरे धीरे दोनों में बातें होती है और वो चीजें भी होती है जो नहीं होना चाहिए। कहानी की शुरुआत होती है और हम जेनिफर को देखते हैं जो कि देर रात तक अपने ऑफिस में काम कर रही है, क्योंकि अगले तीन दिनों तक ये ऑफिस बंद होने वाला है और जल्दी वैलेंटाइन डे शुरू हो रहा है, इसलिए आज रात जेनिफर को फ्लाइट पकड़नी है ताकि वो अपने मंगेतर के पास पहुंच सके। जेनिफर भी बहुत एक्साइटेड होती है, इसलिए वो अपने मंगेतर के पास टेक्स्ट भेजती है कि वो जल्दी वहां से निकलने वाली है। जेनिफर फटाफट अपने काम को निपटा के बैग में कुछ टॉफियां रख के वहां से निकल जाती है। इधर हम एक आदमी को देखते हैं जो कि वो भी देर रात तक काम कर रहा होता है और इस आदमी के हाथ में एक शैंपेन की बोतल होती है और वो भी वहां से निकलता है। तभी हम जेनिफर को देखते हैं जो कि लिफ्ट में जा रही होती है और उसके साथ वो आदमी भी आ जाता है। अब लिफ्ट नीचे जाने लगती है, तभी ये जेनिफर से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन जेनिफर उसकी बातों को तो सुनती है पर कुछ इंटरेस्ट नहीं दिखाती क्योंकि वो उसके लिए अनजान थी। लिफ्ट नीचे जा ही रही होती है कि अचानक से बंद हो जाती है। इन्हें कुछ समझ में नहीं आता। वो लिफ्ट के सभी बटन को दबाकर देखते हैं ताकि लिफ्ट खुल जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। इस बीच वो कैमरे पर भी बार बार हेल्प के लिए इशारा करते हैं, लेकिन वहाँ से भी उन्हें कोई रिस्पॉन्स नहीं आता क्योंकि इस पूरे बिल्डिंग में इनके अलावा कोई भी नहीं होता। अब सबसे ज्यादा प्रॉब्लम तो तब होती है जब इन्हें पता चलता है कि उनके फोन में नेटवर्क भी नहीं है और अब वक्त के साथ साथ मुसीबत और भी बढ़ जाती है। फिर कुछ देर बाद जेनिफर दरवाजे के पास चिल्लाने लगती है, लेकिन बाहर से कोई जवाब नहीं मिलता। फिर जेनिफर और भी परेशान होने लगती है क्योंकि उसकी फ्लाइट छूटने वाली थी। ये बात सुनकर वो आदमी उसकी मदद करने लगता है और कहता है कि अब हमारे पास बस एक ही रास्ता है कि हम लिफ्ट के ऊपर से जाएं। इसीलिए जेनिफर अब इसके कंधे पर चढ़ जाती है और लिफ्ट के रूफ को तोड़ने की कोशिश करती है, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता और उनकी सारी कोशिश बेकार हो जाती है। और अब इसी बीच जेनिफर के हाथ में चोट भी लग जाती है, इसीलिए अब जेनिफर नीचे उतर जाती है। और अब जेनिफर को पता लगता है कि यहाँ पर एक घंटे बीत चुके हैं और उसकी फ्लाइट भी मिस हो चुकी है, इसीलिए अब जेनिफर निराश हो जाती है। अब जेनिफर को देखकर ये आदमी थोड़ा मजाक करने लगता है ताकि जेनिफर का मूड ठीक हो जाए। तभी जेनिफर को प्यास लग जाती है और वह आदमी उसे अपने पानी का बोतल देता है और उससे मजाक करते हुए कहता है कि अगर तुम चाहो तो हम शैंपेन की बोतल भी खोल सकते हैं। ये सुनकर जेनिफर हंसती है। फिर जेनिफर इसकी बोतल से पानी पीती है और बदले में उसे कुछ टॉफी देती है और वक्त ऐसे ही बीत जाता है। अब चार घंटे का वक्त बीत चुका था। तब जेनिफर कहती है कि मुझे पेशाब लगा है, लेकिन यहाँ पेशाब करने के लिए कोई जगह नहीं है और जेनिफर ने बहुत देर से रोक कर रखा है। जेनिफर उस आदमी से कहती है कि मुझे शर्म आ रही है तुम्हारे सामने पेशाब करने में। तब वो आदमी समझाता है कि शर्माने की कोई जरूरत नहीं है, तुम कोने में आराम से पेशाब कर सकती हो, मैं तुम्हें नहीं देखूंगा। इतना कहने के बाद वो जेनिफर को अपना थर्मस भी देता है। फिर जेनिफर उससे कहती है कि तुम अपने आँख के साथ साथ कान भी बंद कर लो। वो ऐसा ही करता है। उसके बाद जेनिफर आराम से उसके थर्मस में पेशाब कर देती है। अब दोनों एक दूसरे से फ्रैंक हो जाते हैं, दोनों में नजदीकियां बढ़ जाती है और अब ये दोनों खुलकर बात करने लगते हैं। तभी जेनिफर बताती है कि मुझे न्यूयॉर्क जाना था किसी से मिलने, लेकिन अब सब कुछ खत्म हो गया। तब वो आदमी कहता है कि मेरे लिए बस मेरा काम ही सब कुछ है, इसलिए मैं लेट नाइट काम कर रहा था। अब दोनों एक दूसरे से काफी कंफर्टेबल हो जाते हैं। इसी बीच जॉन शैंपेन की बोतल खोलकर जेनिफर को देता है और दोनों साथ में मिलकर पीते हैं। फिर टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे की ड्राइंग बनाने लगते हैं। जेनिफर जॉन की एक मजाकिया पेंटिंग बनाती है, वहीं जॉन जेनिफर की एक प्यारी सी पेंटिंग बनाता है। और जब जॉन की पेंटिंग जेनिफर देखती है तब उसे जेनिफर के लिए बुरा लगने लगता है, क्योंकि उसने पेंटिंग में जॉन का मजाक उड़ाया था। अब वो जॉन को सॉरी कहती है और उसकी पिक्चर अपने फोन में खींच लेती है और कहती है कि अगर मैं जिंदा रही तो इस पिक्चर को अपने घर में लगाऊंगी। और फिर इन दोनों के बीच बातें शुरू हो जाती है। दोनों टाइम पास करने के लिए किसी न किसी टॉपिक पर बात करना चाहते हैं। तभी जेनिफर कहती है कि हमें अपने सेक्स लाइफ के बारे में बात करनी चाहिए। फिर जेनिफर अपना फोन निकालती है और जॉन से कहती है कि वो अपने सेक्स एक्सपीरियंस के बारे में बताएं, लेकिन जॉन ये सुनकर शर्मा जाता है और वो कुछ भी नहीं कह पाता। तभी जेनिफर जॉन के हाथ में अपना फोन दे देती है और उसे अपना एक्सपीरियंस बताने लगती है। वो कहती है कि मैंने एक बार लाइब्रेरी में एक लड़के के साथ Tapatap किया था और वही उसकी जिंदगी का सबसे अजीब अनुभव था। और अपना अनुभव साझा करने के बाद जेनिफर एक बार फिर से जॉन से कहती है कि वो भी अपने अनुभव के बारे में बताए, लेकिन जॉन एक बार फिर से शर्माने लगता है और कहता है कि उसके पास ऐसा कोई भी अनुभव नहीं है। फिर जेनिफर कहती है कि तुम कोई भी कहानी बनाकर बोल सकते हो। फिर जॉन कहानी बनाने लगता है और कहता है कि एक बार वह गाड़ी से जा रहा था, तभी उसकी गाड़ी में एक हॉट सी लड़की आई और उसने उससे लिफ्ट मांगा और वो अचानक से अपने कपड़े उतारने लगी और वो मेरे साथ कार में ही मजे करना चाहती थी। लेकिन इतना बोलने के बाद जॉन चुप हो जाता है और कहता है कि सॉरी, मैंने कुछ ज्यादा ही बोल दिया। लेकिन जेनिफर कहती है कोई बात नहीं। और इस बात को सुनने के बाद जॉन जेनिफर की तरफ आगे बढ़ने लगता है और अब ये दोनों किस करने लगते हैं और देखते ही देखते जॉन उसके बूब्स को दबाने लगता है और उसके नीचे उंगली करने लगता है। अब जेनिफर पागल हो जाती है और अपने कपड़े उतार देती है। फिर दोनों बहुत देर तक Tapatap करते हैं। ये सब करने के बाद जॉन जेनिफर से कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। ये सुनकर जेनिफर थोड़ा ऑकवर्ड फील करती है और कहती है कि अभी जो हमारे बीच हुआ वो बस ऐसे ही था, उसमें कोई भी फीलिंग्स नहीं थी, बल्कि मेरी जिंदगी में पहले से कोई और है। लेकिन जॉन यहाँ पर अजीब हरकतें करने लगता है और कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और तुम जिसे चाहते हो वो तुम्हें डिजर्व नहीं करता। ये सुनकर जेनिफर जॉन पर भड़क जाती है और कहती है कि जो भी था यहीं तक था, इस लिफ्ट से बाहर निकलने के बाद तुम अपने रास्ते और मैं अपने रास्ते, उसके बाद शायद हम कभी ना मिले। जेनिफर की ये बात सुनकर जॉन रोने लगता है और कहता है कि मैंने तुम्हें अपने बारे में हर एक बात झूठ बताई है और मैंने तुम्हें ये भी झूठ बताया कि मैं कहाँ पर काम करता हूँ, बल्कि मैं तुम्हें हर रोज देखता था, मुझे तुम्हारा पूरा टाइम टेबल पता है। और वो अपने बारे में बताता है कि वो इस बिल्डिंग में सिक्योरिटी गार्ड का काम करता है और वह हर रोज जेनिफर को देखता रहता था, लेकिन एक सिक्योरिटी गार्ड को कोई भी नहीं देखता, इसलिए जेनिफर को इसकी शक्ल याद नहीं। और ये सब बताने के बाद जॉन कहता है कि मैंने ही सारी चीजों की प्लानिंग की थी। और इतना कहने के बाद वो अपने जेब से लिफ्ट की चाबी निकालता है और लिफ्ट को खोल देता है। गाइज और ऐसी वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट।